Hello student, good morning. और आज हम लोग पढ़ेंगे electric field intensity due to hollow charge spherical conductor, या इसी टॉपिक को बोल सकते हैं electric field intensity due to charge thin spherical shell. यानी आज हम लोग electric field intensity पढ़ेंगे, लेकिन किसकी वजह से? तो हॉलो चार्ज स्फेरिकल कंडक्टर या चार्ज थिन spherical shell. तो पहले हम आपको स्फीयर के बारे में बता दूं। तो स्फीयर जो है दो प्रकार का होता है, एक होता है हॉलो स्फीयर और एक होता है सॉलिड स्फीयर। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं हॉलो स्फीयर के बारे में, हॉलो स्फीयर के बारे में। तो हॉलो का मतलब होता है खोखला, खोखला गोला, और सॉलिड स्फीयर का मतलब होता है ठोस गोला। तो दोनों का अर्थ क्या है? तो खोखला गोला मतलब जिसके अंदर जो है क्या होगा, हवा रहेगा, मतलब दूसरा पदार्थ नहीं रहेगा, मतलब अंदर से खोखला रहेगा। जैसे फुटबॉल, तो फुटबॉल हम लोग खेलते हैं तो आप देखे होंगे कि फुटबॉल एक ब्लैडर पे टिका होता है, ऊपरी इसका पृष्ठ, ऊपरी पृष्ठ तो होता है लेकिन पृष्ठ के अंदर सिर्फ हवा रहता है। तो वैसे गोला को हम लोग बोलते हैं खोखला गोला, यानी हॉलो स्फीयर। उसको क्या बोलते हैं हम लोग? हॉलो स्फीयर। और वैसा स्फीयर जिसके अंदर भी मटेरियल हो, जिसके अंदर भी मटेरियल हो, उसको बोलते हैं solid sphere. Like as orange, तो ऑरेंज के अगर छिलका हटा दे तो उसके अंदर भी मटेरियल है, होता है ना, तो उसको हम लोग बोलते हैं सॉलिड स्फीयर। या अगर बात करें जैसे, अ, जो सेब है वह रफ स्फीयर है, मतलब लगभग में गोला होता है, तो उसके अंदर भी मटेरियल है, तो उसको बोलेंगे सॉलिड स्फीयर। तो समझ गए आप, सॉलिड और हॉलो का मतलब समझ गए। हॉलो के अंदर मटेरियल नहीं होगा, मतलब खोखला होगा, और ठोस के अंदर मटेरियल, सॉलिड के अंदर मटेरियल होगा। तो यहाँ पे आज पढ़ना है किसकी वजह से? हॉलो की वजह से। उसी को आप कह सकते हैं thin spherical shell, thin spherical shell भी बोला जाता है। तो चलिए सबसे पहले हम लेते हैं यहाँ पे, let us consider, let us consider a hollow, a hollow aspherical shell, a hollow aspherical shell या hollow spherical conductor भी बोल सकते हैं, conductor whose radius is, whose radius is capital R and a small q charge, and a small q charge is uniformly, Uniformly distributed on its surface, on its surface. ठीक है, तो हमने क्या लिया कि let us consider a hollow spherical conductor, मतलब एक हॉलो स्फेरिकल कंडक्टर है whose radius is capital R, और उसका रेडियस क्या लेना है, कैपिटल आर लेना है, and a small Q charge is uniformly distributed on its surface. और जो स्फीयर लिए हैं उसके सरफेस पे कितना चार्ज है, a small Q charge uniformly distribute है। तो सबसे पहले हम एक स्फीयर बनाते हैं, देख लीजिए आप स्फीयर, चलो मान लेते हैं ये स्फीयर है, इसकी रेडियस जो है वह कितना कंसीडर किया गया है, कैपिटल आर, और इसके ऊपर क्या है, चार्ज है, तो मान लेते हैं ये चार्ज है, ये इस पे डिस्ट्रीब्यूटेड चार्ज है। इसके सरफेस चार्ज डेंसिटी को मान लेते हैं सिग्मा कूलम्ब पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। और हमको electric field intensity निकालना है, and we have to calculate, और हम लोगों को electric field intensity निकालना है इस चार्ज स्फेरिकल कंडक्टर की वजह से क्या निकालना है, electric field intensity. तो and we have to calculate, and we have to calculate electric field intensity at outside, at outside, at outside the surface, outside the sphere, at the, at the surface of a sphere, at the surface of a sphere and inside the, and inside the sphere. ठीक है, तो हमने बोला कि let us consider a hollow spherical conductor, एक हॉलो स्फेरिकल कंडक्टर लेते हैं whose radius is capital R, जिसकी रेडियस क्या है, कैपिटल आर है, ये थ्योरी बोर्ड में आती है। And a small Q charge is uniformly distributed on its surface, और स्मॉल क्यू चार्ज इसके सरफेस पे यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट है। ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट है। And we have to calculate, और हम लोगों को चाहिए, क्या चाहिए, तो electric field intensity कहां कहां भाई, तो एट आउटसाइड द स्फीयर, मतलब स्फीयर के आउटसाइड। फिर कहां चाहिए, आउटसाइड द स्फीयर हो गया, उसके बाद कहां चाहिए, at the surface of sphere, यानी स्फीयर के सरफेस पे चाहिए, और कहां चाहिए, एंड इनसाइड द स्फीयर। तो बहुत ही मस्त थ्योरी है, इसमें तीन पॉइंट पे, तीन जगहों पे electric field intensity बतानी है हमको। एक कहां बताना है, आउटसाइड द स्फीयर, तो मान लेते हैं ये आउटसाइड द स्फीयर है और इस पॉइंट को हमने P1 ले लिया। एक कह रहा है कि एट द स्फीयर, इस पॉइंट को हमने P2 ले लिया, ये स्फीयर पे हो गया। और एक पॉइंट कर रहा है इनसाइड द स्फीयर, और चलो एक पॉइंट हमने इनसाइड ले लिया। तो हमने कितने पॉइंट ले लिए, तीन, और तीनों पॉइंट पे electric field intensity बतानी है। तो हम लोग को electric field intensity निकालना है spherical shell के वजह से, और कितने पॉइंट पे निकालना है, देखो तीन पॉइंट पे। एक है outside the, outside the sphere, एक कहां है at the, at the surface of sphere, और एक निकालना है इनसाइड द स्फीयर। तो कुल कितने पॉइंट हो गए, तीन पॉइंट हो गए। तो तीनों को हम बारी बारी से पढ़ेंगे। तो पहला हम पॉइंट लेंगे कहां पर, at a point outside the spherical shell. तो आउटसाइड द spherical shell तीन पॉइंट यहाँ पर देख रहे हैं आप, यहाँ पे P1 है, सरफेस पे P2 है और इनसाइड P3 है। तो हमको कहाँ निकालना है, आप सोचो P1 पे, P2 पे या P3 पे। तो अभी हमको निकालना है P1 पे, क्योंकि पॉइंट जो लेना हुआ कहाँ है, आउटसाइड द स्फीयर। तो P पॉइंट पे electric field intensity निकालने के लिए हम क्या करेंगे, तो आपको पता है ये कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है। ये कैसा चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, कंटिन्यूअस ही। टोटल चार्ज कितना है, कैपिटल क्यू, सॉरी कितना चार्ज माने हैं, स्मॉल क्यू है यहाँ माने हैं ना, तो ये टोटल चार्ज कितना है, स्मॉल क्यू। अगर कैपिटल क्यू मानते हैं तो यहाँ कैपिटल क्यू लिखते हैं। तो ये कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, और कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से जहां पर electric field intensity निकालना होता है तो वहां पर हम लोग किस लॉ का यूज करते हैं, gauss law. और gauss law कैसे शेप के लिए वैलिड है, क्लोज शेप। तो यहाँ क्लोज नहीं है तो हम यहाँ पे गॉसियन सरफेस बनाएंगे, और एक ये चूंकि स्फीयर है तो यहाँ गॉसियन सरफेस भी क्या लिया जाएगा, स्फीयर ही लिया जाएगा, और कॉन्सेंट्रिक लिया जाएगा। कॉन्सेंट्रिक का मतलब है कि जो गॉसियन स्फीयर लेंगे हम लोग, जो गॉसियन सरफेस लेंगे उसका भी सेंटर यहीं पे लिया जाएगा। और क्या करेंगे, इसको क्लोज करना है तो इससे बड़ा ले लेंगे, थोड़ा सा बड़ा। अब सपोज डेट ये स्मॉल आर है, और जो स्मॉल आर है ये कैपिटल आर से क्या ले लिए, बड़ा ले लिए, ठीक है। अब इससे होते हुए हम क्या करेंगे कि एक क्लोज सरफेस बना लेंगे। क्या करेंगे, एक क्लोज सरफेस बना लेंगे। इससे होते हुए एक क्लोज सरफेस बना लेंगे। देखो इससे होते हुए हमने एक क्या ले लिया, एक क्लोज सरफेस ले लिया, ठीक है।
हमने ये क्लोज सरफेस ले लिया, दिख रहा आपको, एक दूसरा स्फीयर ले लिया जिसकी रेडियस हमने क्या कंसीडर किया, स्मॉल आर। याद रखिएगा ये जो स्मॉल आर है इसका वैल्यू कैपिटल आर से अधिक होगा। तो अब क्लोज सरफेस के लिए तो हम लोग gauss law को यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर area vector देखें तो आपको पता है कि area vector, concept of area vector हम बताए थे कि area vector हमेशा सरफेस पे परपेंडिकुलर होता है। अब उसमें दो कंडीशन होगा कि आउटसाइड होगा या इनसाइड होगा। तो हमने बोला था कि अगर थ्री डी शेप है तो हमेशा आउटसाइड, अगर टू डी शेप है तो बाहर भी हो सकता है अंदर भी हो सकता है। तो आप बताओ स्फीयर कैसा शेप है, थ्री डी, तो इसमें सिर्फ किधर लेंगे, बाहर। तो सपोज that आपका area vector इधर है, ये हो गया आपका area vector, और हमने area vector को लिख दिया डी ए। क्या लिख दिया, D A vector. Area vector को हमने डी ए वेक्टर लिख दिया। अब अगर इस पॉइंट पे electric field निकालेंगे तो पॉजिटिव चार्ज है, रिपल्सिव होगा, तो ये भी किधर हो गया, बाहर की ओर, ये भी हो गया बाहर की ओर। तो डीए भी बाहर और ये भी बाहर, दोनों क्या आ गया, सेम डायरेक्शन में आ गया। इस पॉइंट पर electric field intensity और area vector दोनों क्या है, सेम डायरेक्शन में है। यहां पे दोनों क्या है, सेम डायरेक्शन में है, दोनों सेम डायरेक्शन में। तो जब सेम डायरेक्शन में तो थीटा कितना हो जाएगा, जीरो डिग्री। तो अब यहां पर हम लोग किसका यूज कर लेंगे, हमको निकालना है at a point outside the spherical shell, spherical shell के बाहर। तो electric flux के डेफिनेशन से तो क्या हो जाएगा, by definition of electric flux, by definition of electric flux, किसकी डेफिनेशन से, electric flux के। तो electric flux का डेफिनेशन है phi is equal to surface integration E vector और डॉट डी ए वेक्टर, यही है ना। इसको हम लोग ऐसे भी लिखते हैं, ये हो जाएगा जीरो टू ए, इस लिमिट को ओपन कर दिए तो ये हो गया initial area to final area, और यहां हो जाएगा E D A, E D A, और देखो इधर दिख रहा है, और हो जाएगा cos zero degree, cos zero degree हो जाएगा। कॉस जीरो क्यों होगा, क्योंकि दोनों ही क्या है, सेम डायरेक्शन में, तो सेम डायरेक्शन में है तो थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो डिग्री। तो यहां पर हम लिख सकते हैं phi is equal to ये फंक्शन किसका है, डी ए का, तो ई बाहर हो जाएगा और इंटीग्रेशन हो जाएगा जीरो से ए और यहाँ हो जाएगा डी ए। तो इसका dx का x होता है, dx का कितना होता है, dx का इंटीग्रेशन x होता है, तो dA का a हो जाएगा, फिर upper limit minus lower limit, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ई ए हो जाएगा। तो फाई बराबर हो गया ई ए। और जो हमने शेप लिया है वह कैसा शेप है, तो स्फीयर है, और स्फीयर का एरिया आप लोग जानते हैं, तो फाई इज इक्वल टू हो गया E into four pi R square, equation number first. अब आप यहाँ पे प्रश्न कर सकते हो कि सर रेडियस में ये क्यों नहीं लिए, कैपिटल आर क्यों नहीं लिए, हम स्मॉल आर क्यों लिए? तो स्मॉल आर इसलिए लिए हैं क्योंकि ये जो एरिया है ये गॉसियन सरफेस का, तो गॉसियन सरफेस का रेडियस कितना है, स्मॉल आर. तो इसलिए हमने चूंकि P1 पे निकाल रहे हैं ना, तो P1 के लिए ये स्फीयर है तो इसका रेडियस स्मॉल आर है, इसलिए यहाँ पे स्मॉल आर लिए। एक इक्वेशन आ गया। अब एक इक्वेशन कहां से आएगा, तो गॉस लॉ से। तो हम लोग गॉस लॉ का यूज करके लिख सकते हैं, and by Gauss law, and by Gauss law. तो गॉस लॉ के अनुसार electric flux होता है phi is equal to enclose charge, enclose charge, Q से चार्ज हो गया इनक्लोज, अपॉन होता है एप्सिलॉन नॉट। तो आप ये बताइए जो कैपिटल आर रेडियस के यहाँ पे स्फीयर था, कैपिटल आर रेडियस का जो स्फीयर था, इसमें हमने टोटल चार्ज कितना दिया था, क्यू। और ये जब इससे बड़े रेडियस का स्फीयर लिए तो टोटल चार्ज तो अंदर चल गया। समझिए बात को, जैसे इस छोटे वाले स्फीयर पे कितना चार्ज था, स्मॉल क्यू, तो जब इससे बड़े रेडियस का हमने लिया, स्मॉल आर कैपिटल आर से बड़ा है, तो जब बड़े रेडियस का स्फीयर लिया तो टोटल चार्ज बंद हो गया। तो यहाँ इनक्लोज चार्ज का मान क्या हो गया, स्मॉल क्यू अपॉन हो गया एप्सिलॉन नॉट, और इसको मान लेंगे इक्वेशन नंबर टू। अब देखो यहाँ इक्वेशन वन है और यहाँ इक्वेशन टू है, तो कहां से लिख देंगे, फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू, यानी इक्वेशन एक और दो से। तो इक्वेशन वन कितना है, E into four pi R square I equal to हो जाएगा क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट। ठीक है, तो ई बराबर हमको वैल्यू चाहिए, तो ई बराबर हो जाएगा क्यू अब बटा में four pi epsilon naught R square, या इसी को हम लोग लिख सकते हैं ई बराबर one by Four pi epsilon naught Q बटा में आर स्क्वायर। तो ये तो पॉइंट चार्ज की वजह से भी electricfield intensity इतना ही होता था। तो यहाँ तक स्पष्ट है, तो आप इतना पे भी छोड़ सकते हो, यानी spherical shell के बाहर electricfield intensity कितना होगा, one by four pi epsilon naught Q by R square, जहां स्मॉल आर क्या है, तो आउटसाइड पॉइंट का डिस्टेंस है, कहां से, सेंटर ऑफ स्फीयर से, ठीक है। तो ये हो गया। अब देखो इसमें एक और फॉर्मूला निकालना चाह रहे हैं हम, ठीक है, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, कैसे, तो देखो यहाँ पे E is equal to, E is equal to one by epsilon naught, one by epsilon naught, और ये हो जाएगा Q आप बटा में फोर पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। अब बताओ E बराबर दिख रहा आप लोग को, नहीं दिख रहा है, चलो अगले स्टेप में बताते हैं उस साइड। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जो Q है ये क्या है, इनक्लोज चार्ज है, तो इसका सरफेस चार्ज डेंसिटी कितना हम लिए थे, सिग्मा, तो चूंकि सिग्मा is equal to होगा Q by A, Q by A होगा ना, तो Q बराबर क्या हो जाएगा, सिग्मा A। ये पॉइंट समझ में आ रहा है कि ये जो ये Q लिए है इनक्लोज चार्ज है और इसका सरफेस चार्ज डेंसिटी कितना है, प्लस सिग्मा, तो सिग्मा बराबर लिख सकते हैं ना Q by A, total charge by total area, तो Q बराबर हो गया सिग्मा A। तो हम इसी फॉर्मूला को ऐसे लिख सकते हैं, E is equal to क्या हो जाएगा, वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट, आ Q के जगह क्या लिख दे, sigma A upon four pi R square. मतलब मेरा काम हो गया। यहाँ पे थोड़ा सा फॉर्मूला को देखते हैं और क्या हो सकता है। तो देखो E is equal to अब लिख सकते हैं वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, और सिग्मा, सिग्मा, और यहाँ एरिया जो है ये किसके लिए चार्ज लिए हैं, तो इनक्लोज चार्ज, तो इनक्लोज बॉडी का ना एरिया लेंगे, तो इनक्लोज बॉडी का रेडियस कितना है, कैपिटल आर, यानी अब इस पे चार्ज हम लिए, इसके लिए सिग्मा लिए, किसका, कैपिटल आर रेडियस का जो स्फीयर है इसके लिए ना हम सिग्मा या एरिया लिए हैं, तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, four pi, four pi capital R square हो जाएगा ना, four pi capital R square, और नीचे हो जाएगा four pi small R square. तो यहाँ four pi four pi cancel हो जाएगा, तो क्या बच गया, तो E is equal to बच गया सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। ध्यान दीजिएगा यही वाला फॉर्मूला ये भी है, दोनों सेम है, फॉर्म अलग अलग है, और यहां बच गया R square upon small R square, तो दोनों को capital R by small R लिख के हम ले लेंगे होल स्क्वायर।
तो ये electric field intensity का फॉर्मूला हुआ कहां पर, outside the, outside the charge spherical conductor, यानी जब पॉइंट इस spherical कंडक्टर के क्या हो, बाहर हो। तो ये एक, एक आपका केस यानी एक जो उसमें क्वेश्चन था वह सॉल्व हो गया। अभी भी दो पॉइंट है। तो अब आप सोच रहे होंगे कि एक में जब 19 मिनट लगा तो क्या तीन के लिए संतावन मिनट लगेंगे, 57 मिनट लगेंगे? जी बिल्कुल नहीं, ऐसा है। अब जो अगले दो है बहुत जल्द कंप्लीट होने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं अब दूसरा पॉइंट कहां पर, एट द सरफेस, यानी यहां पर किस पॉइंट के लिए, P2 के लिए। तो देखो भाई अब बात करेंगे हम लोग किस पॉइंट के लिए, at the surface of sphere. तो at the surface of sphere दूसरा पॉइंट हम ले लेते हैं कहां पे, at the, at the surface of sphere. दूसरा पॉइंट हमने ले लिया at the surface of sphere. तो सरफेस ऑफ स्फीयर ये P2 पॉइंट है, at the surface of sphere कौन सी पॉइंट है, P2। तो अगर एक्चुअली अगर क्या है तो P2 ओपन है क्योंकि सरफेस पे, अब ये जो पार्ट है ये खत्म हो गया, ये तो आउटसाइड के लिए था। जब अब इस पे फुल्ली कंसंट्रेट करो P2 पे, अब ये समझो कि ये जो बाहर वाला गॉसियन सरफेस था ये नहीं था। क्यों नहीं था? क्योंकि ये केस वन के लिए था जब हम लोग बाहर पॉइंट लेते हैं। तो जब P2 सरफेस पे लेंगे तो अभी तो फिलहाल ओपन है, तो जो इसको गॉसियन सरफेस इमेजिनेशन लेंगे, मतलब जो अगला स्फीयर बनाएंगे वह इससे स्लाइटली अधिक बनाएंगे, स्लाइटली यानी बहुत थोड़ा सा अधिक कर देंगे, मतलब इतना अधिक कर देंगे कि ये ढक जाए, तो उसका भी डिस्टेंस लगभग आर ही होगा, स्मॉल आर ही, सॉरी कैपिटल आर ही उसका डिस्टेंस होगा। जैसे कहने का मतलब इस पॉइंट पे निकालना तो इससे थोड़ा सा बड़ा रेडियस लेके बना देंगे तो उसका भी दूरी लगभग क्या लिया जाएगा, कैपिटल आर लिया जाएगा, ठीक है। तो इस स्थिति में क्या होगा, इस स्थिति में हो जाएगा, पहले लिख लेते हैं, वो तो आप देखे हैं, सिंस electric field intensity ये सरफेस पे है, लेकिन अभी हम मान लेते हैं कि बाहर है, तो बाहर के लिए फॉर्मूला था E is equal to sigma by epsilon naught, capital R upon small r, और ये पूरा को हो जाएगा होल स्क्वायर। तो हमको निकालना है कहां पे, at the surface of a sphere. तो ये तो बाहर के लिए था, तो हमने माना कि सरफेस पे जो पॉइंट है वो भी स्फीयर से बाहर है, तो ये हो गया। लेकिन एक्चुअली कितना बाहर है, तो स्लाइटली बहुत कम, तो उसकी दूरी तो ये कैपिटल आर के बराबर ही होगा ना, तो ये जो स्मॉल आर ले रहे थे वो कैपिटल आर के बराबर हो जाएगा। तो चूंकि सरफेस पे है इसलिए हम लिख सकते हैं here small r equal to capital R. Then समझिए ये, ये बराबर हमने कैसे लिख दिया, तो हमने माना कि P2 तो सरफेस के बाहर ही है, क्योंकि एट द सरफेस है, इनसाइड द सरफेस नहीं है, कहाँ एट द सरफेस, तो बाहर ही है, तो बाहर के लिए तो ये फॉर्मूला है, तो हमने इसको लिख दिया। लेकिन कितना बाहर है, तो स्लाइटली जस्ट थोड़ा सा आगे है, तो अगर उसको क्लोज भी करेंगे तो दूरी तो वही रह जाएगी, थोड़ा सा इससे अधिक, तो उतना कंसीडर हम लोग नहीं करेंगे। तो ये हो गया, तो E is equal to हो जाएगा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, और ये जो आपका वैल्यू है ये हो जाएगा R upon R I square, तो कट के वन हो जाएगा। यहाँ कैपिटल आर भी लिख सकते हो, तो ई इज इक्वल टू कितना आ गया, सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट. तो ये फॉर्मूला कहाँ के लिए हुआ, ये फॉर्मूला हुआ एट द सरफेस के लिए, यानी पॉइंट P2 के लिए हुआ। किसके लिए, किसके लिए हुआ, फॉर P2 पॉइंट. ये किसके लिए हो गया, P2 पॉइंट के लिए। अब चूंकि सिग्मा क्या है, सरफेस चार्ज डेंसिटी, तो सरफेस चार्ज डेंसिटी होता है sigma by Q by A होता है ना। तो चलो लिखते हैं ई बराबर सिग्मा को हम लिख देते हैं क्यू आ ए एप्सिलॉन नॉट. तो यहां पे और थोड़ा सा आगे बढ़ जाए तो हो जाएगा वन, ये हो गया क्यू आ एरिया, देखो अब इस स्फीयर की बात हो रहा है तो हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर. ये कैपिटल आर लिख दे एरिया, क्यों, क्योंकि अब इस सरफेस पे है तो यही ना रेडियस का काम करेगा। तो ये हो गया आई इंटू ये बटा में क्या हो गया वन बाई एप्सिलॉन नॉट, ये हो गया। अब इसको हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, तो E is equal to, E is equal to नहीं दिख रहा है, यहां पर लिख दे रहे हैं, तो क्या लिख सकते हैं, E is equal to one by, देखो दिख रहा है ना, one by four pi epsilon naught, हमने ये ले लिया फोर पाई एप्सिलॉन नॉट आ Q upon capital R square. तो ये फॉर्मूला हो गया कहां के लिए, at the surface of sphere. तो at the surface of sphere भी हो गया, आपको कोई प्रॉब्लम है बताइए? थोड़ी सी कष्ट हो रही है, गर्मी बहुत ज्यादा है, समझ ही रहे हैं। और ये जिस टाइम में वीडियो शूट कर रहे हैं आपको पता है कि इस समय बहुत गर्मी है, तो परेशानी थोड़ी सी हो रही है। तो उम्मीद कर रहे हैं कि चलो कोई बात नहीं, आपको समझ में आया। अब हम लोग देखते हैं केस थ्री, कौन सा पॉइंट, यानी केस थ्री में हमने लिया था पी थ्री, और पी थ्री का है inside the surface of sphere. अब कहां हम लोग को पढ़ना है, inside the spherical shell, मतलब spherical shell के अंदर। तो पी थ्री, तो जो भी हमने चार्ज दिया था वो चार्ज कहां रह गया था, इस स्फीयर के सरफेस पे। तो चार्ज तो बाहर आ गया स्फीयर के सरफेस पे, और इस बार पॉइंट हमने लिया है इनसाइड। तो अगर यहाँ से गॉसियन सरफेस भी बनाएंगे, अगर P3 से होते हुए कोई गॉसियन सरफेस का इमेजिनेशन भी कर ले, तब पर भी चार्ज इनक्लोज नहीं होगा, क्योंकि स्फीयर के अंदर कोई चार्ज है ही नहीं। जो भी चार्ज दिए थे ये कंडक्टर था, और कंडक्टर को जब चार्ज दिया जाता है तो चार्ज कहाँ डिस्ट्रीब्यूट होता है? ऑन द सरफेस, है ना। तो कहाँ पे? सरफेस पे होता है। तो अंदर तो कोई चार्ज नहीं है, इसलिए इनक्लोज चार्ज जीरो। और जब अंदर कोई चार्ज ही नहीं है तो इंटेंसिटी जीरो होगा, क्योंकि इंटेंसिटी का formula Q by R square लो, अच्छा स्मॉल क्यू बाई, तो क्यू पे तो डिपेंड करता है। Electric field intensity जो होता है चार्ज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, और यहाँ चार्ज जीरो है, इसलिए इंटेंसिटी क्या हुआ? जीरो। तो आपने तीनों पॉइंट के इंटेंसिटी को देख लिया, एट द सरफेस भी और आउटसाइड द सरफेस भी और इनसाइड द सरफेस भी। तो ये थ्योरी बोर्ड के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट था। अब ये अभी तक हम लोग जो पढ़े वह किसके लिए था? हॉलो spherical shell के लिए था, हॉलो spherical shell के लिए था। ये बोर्ड के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी था। तो चलिए उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही, और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास नेक्स्ट थ्योरी के साथ। तब तक आप अच्छे से घर पे पढ़िए, और अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। आप सभी को धन्यवाद।